नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिया सैनी आप सभी का अपने चैनल जर्नी ऑफ एम में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि जो भी हमारे करंट्स में जो जो इम्पोर्टेंट टॉपिक होते हैं उसी को लेकर मैं आपके लिए निबंध बनाती हूँ। तो जो मैं निबंध बनाती हूँ, जो मैं ऐसे बनाती हूँ, वो सभी आपके एग्ज़ाम के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है। चाहे आप टेंथ में हैं या ट्वेल्थ में हैं या किसी भी कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, तो जो आजकल करंट में मुद्दे चल रहे हैं उन्हीं से ही निबंध पूछे जाते हैं। निबंध पूछने का मतलब सिर्फ इतना होता है कि बच्चा जो है वो करंट से कितना अवेयर है, उसे कितनी नॉलेज है और उसके जो करंट में स्थितियाँ चल रही हैं उस पर दूसरे बच्चे के क्या विचार हैं। ठीक है, निबंध होता क्या है, जिसमें हम अपने विचार प्रस्तुत करते हैं। तो आप जैसा निबंध लिखते हैं वैसे ही आपकी मेंटेलिटी होती है। तो उसी को देखते हुए ये निबंध मैंने लिखा है। तो आजकल का जो करंट टॉपिक चला हुआ है वो भारत चीन संबंध, आपने बहुत आ, सुना होगा इसके बारे में, ये बहुत चर्चा में रहा है। ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। यहाँ से हंड्रेड वन परसेंट कहीं ना कहीं ऐसे ज़रूर आएगा। तो दोस्तों, तो मैंने इस पे ऐसे लिखा है, आई थिंक आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा। दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मुझे अपना सपोर्ट दें, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, मुझे सिर्फ आपकी इतनी ही हेल्प चाहिए। वैसे आप सभी ने मुझे बहुत सपोर्ट दिया है, उसके लिए सबको बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. तो चलिए देखते हैं भारत चीन संबंध। हिंदी चीन भाई भाई, किसने है यह बात चलाई? आओ मिलकर देखें दोस्तों, कितनी है इस बात में सच्चाई। तो आप ऐसे कोटेशन लिख सकते हैं। आपने पढ़ा होगा हिंदी चीन भाई भाई, एक स्लोगन बनाया गया था जिसका मैंने आगे ऐसे में भी इसके बारे में बताया है। तो चलिए देखते हैं। भारत और चीन के संबंध ऐतिहासिक, सांस्कृतिक व सामाजिक रूप से हजारों साल पुराने हैं। प्राचीन काल से ही भारत तथा चीन विभिन्न वस्तुओं के लिए एक दूसरे पर आधारित हैं। सम्राट अशोक से लेकर वर्तमान नरेंद्र मोदी तक भारत चीन के संबंध में लहरों की भांति कई उतार चढ़ाव आए हैं। लहरों की भांति मीन्स लहर मैंने क्यों लिखा है, क्योंकि लहरें क्या होती हैं, कभी बढ़ती हैं कभी झुकती हैं। तो आप ऐसे जो वर्ड्स होते हैं उनका अगर अपने ऐसे में यूज़ करते हैं तो आपका ऐसे बहुत अट्रैक्टिव लगता है बच्चों।
साथ ही समय समय पर कई चीनी यात्री जैसे फाहियान, हेनसांग, इत्सिंग इत्यादि भारत यात्रा पर आए और धार्मिक व सांस्कृतिक संबंधों में वृद्धि प्रदान की। तो इस तरह आप लिख सकते हैं, अगर आपने हिस्ट्री पढ़ी होगी, मोस्टली सभी ने पढ़ी होगी, तो ऐसे ऐसे यात्री आपने पढ़े होंगे, तो ये सब चीनी यात्री थे जो भारत में आए थे। सन उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी भारत के स्वतंत्र होने के उपरांत भारत व चीन के संबंधों की कहानी, भारतीय नेताओं की आदर्शवादिता, अदूरदर्शिता, साथ ही चीन की विश्वासघात की कहानी है। भारत हमेशा से ही चीन के प्रति उदार रहा है, किंतु बदले में सिर्फ चीन द्वारा कांटे ही प्राप्त किए हैं। इतिहास के कुछ पृष्ठों को पलट कर देखें तो सन 1949 में चीन में माओ त्से-तुंग के नेतृत्व में साम्यवादी सरकार की स्थापना हुई तथा भारत ही पहला गैर साम्यवादी देश था जिसने चीन को संयुक्त राष्ट्र संघ में मान्यता दिलाने की कोशिश की थी। आपने संयुक्त राष्ट्र संघ के बारे में सुना होगा, तो ये एक संस्था है, तो इसमें भारत ने ही उसकी सहायता की थी। सन 1954 में भारत एवं चीन के मध्य पंचशील समझौता, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर आप भारत और चीन के संबंध लिख रहे हैं तो ये जो पंचशील समझौता है ये नहीं लिखा तो समझिए आपने ऐसे में 50% अपने मार्क्स कटा लिए। अब देखिए, पंचशील समझौता हुआ जिसमें भारत चीन राजनीति परिप्रेक्ष्य ने बला, जो परिप्रेक्ष्य ने बल पकड़ा तथा 1955 ईस्वी में बांडुंग सम्मेलन में दोनों देशों में एक दूसरे का पूर्ण सहयोग किया एवं हिंद चीन भाई भाई, जो कि मैंने कोटेशन में स्टार्टिंग में लिखा था, याद कीजिए, तो हिंद चीन भाई भाई के नारे लगाए कि जो हिंदी हैं मतलब जो इंडियंस हैं और जो चीनी हैं मतलब जो चाइनीज़ हैं वो भाई भाई हैं। देखिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ तक तो सब कुशल पूर्वक चल रहा था, किंतु सन 1957 के शुरुआत में दोनों देशों के मध्य दरार आ गई, जिसका प्रमुख कारण सीमा विवाद था, जो कि वर्तमान समय में भी सुनने को मिलता है। अब आप इससे रिलेटेड एक कोटेशन लिख सकते हैं। कभी तिब्बत कभी कश्मीर हड़पता है, यह चीन है दोस्तों जो भारत पाने को तड़पता है। तीर निकाल भारत भी इसे दूर भगाता है, भारत माँ के अंगों को अपने लहू से बचाता है। मतलब जो हमारे सैनिक हैं, जो हमारी आर्मी है, निरंतर कई लोग शहीद हो जाते हैं तो अपने लहू से बचाता है। आप समझ चुके होंगे ये लाइन।
अब देखिए, पूर्वी क्षेत्र के एक बड़े भूभाग पर चीन ने 1962 के युद्ध के दौरान कब्जा कर लिया था, जिसका उद्देश्य चीन अपने आप को शक्तिशाली तथा विस्तारवादी नीति प्रदान कर रहा था। विस्तारवादी नीति होती है जैसे आ, कोई राज्य मैंने हड़प लिया तो मेरे साम्राज्य में उसे मैंने जोड़ लिया तो मेरा राज्य का क्या हो गया, विस्तार हो गया, तो उस नीति से ये प्रयोग कर रहा था। चीन के इस आक्रमण से जवाहरलाल नेहरू को बड़ा आघात पहुंचा और उनकी मृत्यु 1964 में हो गई। चीन का यह रवैया निरंतर चलता रहा। ऐसे कई उदाहरण हमारे सामने हैं जो कि चीन को अपना मित्र मानने से बिल्कुल इनकार करते हैं। कभी डोकलाम विवाद, कभी सिक्किम के कुछ क्षेत्र पर विवाद, चीन की मंशा को स्पष्ट रूप से हमारे सामने प्रकट कर देते हैं। मंशा मतलब होता है कि उसके मन में क्या चल रहा है। दूसरी ओर देखा जाए तो यह स्पष्ट होता है कि जब से भारत ने अमेरिका के साथ असैन्य परमाणु समझौता किया है, तब से चीन की बेचैनी उसी प्रकार है जिस प्रकार एक मछली की बिना पानी के होती है। आज जब संपूर्ण विश्व कोरोना नामक महामारी में झुलस रहा है, तब भी चीन अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा है, जिसका एक ताज़ा उदाहरण गलवान घाटी का विवाद है। आपने बहुत सुना होगा इसके बारे में। आज अगर फिर से भारत चीन संबंधों में सुधार करने की आवश्यकता महसूस होती है तो सर्वप्रथम दोनों देश अपने अतीत में हुए कटु संबंधों को भुलाकर एक नए अध्याय की शुरुआत करनी होगी। साथ ही आवश्यक है कि चीन मैं की भावना को त्याग कर हम की भावना में परिवर्तित हो तथा परिवर्तित होता का मतलब बदल जाए और वर्तमान में चल रहे विवादों को छोड़कर मधुर संबंधों को बढ़ावा दे। तभी फिर से यह नारा सार्थक होगा कि हिंद चीन है भाई भाई। ठीक है, तो आप इस तरह ये ऐसे लिख सकते हैं। दोस्तों, मैं इस पर एक ऐसे और बनाऊंगी, उसमें जो भी चीन के, जैसे हम चीन की क्या क्या चीज़ों का उपयोग कर रहे हैं, कौन-कौन से चीनीज़ जो चाइनीज़ ऐप हैं वो बंद हो गए हैं, क्यों बंद हुए हैं, क्या-क्या उनका हमारे कंट्री पर प्रभाव पड़ा है, क्या-क्या हमारे लिए अच्छा हुआ है, उस पर मैं एक वीडियो बनाऊंगी। आप मुझे बताइएगा कि ये टॉपिक कैसा रहेगा। आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं और आपको ये ऐसे कैसा लगा वो भी मुझे ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मैं प्लीज़ आपसे कह, फिर से कह रही हूँ कि मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप लोग ही मुझे कुछ बेहतर बना सकते हैं। तो दोस्तों, तब तक के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नई वीडियो के साथ।